दोस्तो मैं मेरे डैड यूटूब चैनल के साथ कर रहा हूँ एक 30 days challenge जो कि आप भी अपने YouTube चैनल के साथ कर सकते हैं और जिससे कि आपका YouTube का जो डैड चैनल है वो grow करेगा वह आप इससे blow up करेगा within 30 days तो here is the strategy जो मैं हूं हर्ष और आप देख रहा है मेरा YouTube channel तो आप सभी लोगों को मैं यहां पे काफी इंडेप्थ वाली बाते बताने वाला हूं जिससे कि आप जो आपका चैनल है जो यहां तो एक लाग सब्सक्राइबर हो चुके है या कम सब्सक्राइबर है लेकिन व्यूज बिल्कुल भी नहीं आरे 30 डेज का एक चैलेंज आप म मैं एक वीडियो बनाने की प्लान करता था फिर मैरे दिमाग में आया कि एक वीडियो बनाने से तो वो सिर्फ मेरी परस्ञल वीडियो जो मैं नीश के ओपर बनाऊंगा ओ और कब नहीं चलेंगी पता नहीं लेकिन मैंने साइड बा साइड जो ट्रेंडिंग चीज़े उसपे भी एक video बना दिया करोंगा, एक video जो मेरी की होगी, और एक जो trending topic, जो searchable topic होगा, उसपे भी एक video बना दिया करोंगा, जैसे कल मैंने मेरी first video बनागी, उसके बाद मैंने Mewai के मचाएंगे 3 पे reaction दिया, उसपे मेरा search से traffic आया, जिसके कारण मेरी growth डबल होगी, तो इसी तरह 30 दिन तक 30 वीडियो और एक एक्स्रा वीडियो जो की सर्चेबल होगी उससे आपके चैनल पर ट्रैफिक आएगा और जो आपकी रेगुलर वीडियो है उससे लोगों को समझ में आता रहेगा कि आप किस डिरेक्शन में जा रहेगा उनसे कम्यूनिकेट होता रहेगा लोगों का दोस्तो इस ट्रीक को मैं अपने ही यूट्यूब चैनल पर अपलाई करने वालों तो कोई हाम नहीं होगा और आप 30 दिन के बाद मेरी ही गरोध देख लेना मुझे नहीं पता जादा होनी है या कम होनी है लेकिन मेरे को लगता है कि पहले से बैटर सिचुएशन में ले है तो सब्सक्राइब कर लो बैल नोटिफिकेशन प्रेस कर लो और इंस्टाग्राम पर फोलो कर लो लिंक डिस्क्रिप्शन में है दोस्को मेरे हिसाब से आपको अभी के अभी है न 30 देज का चैलेंज गैरंटी लेना चाहिए और इसको बहुत सीरियसली कर लेना चाहिए क 30 देज के कोई वीडियो आइडिया एक नोट्बुक पर लिख लो और डेली एक वीडियो एक्क्राइन करके रख दिया करो उसे शैड्यूल करके रख दो आपके 30 देज का सेक्रिफाइज आपको बहुत आगे ले जाएगा आपके यूट्यूब केरियर में या फिर किसी भी फिल्ड में आप 30 देज का एक चैलेंज लेके देखो और बस दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही मिलते एक नियो और एक्साइटीड वीडियो के साथ आप लोग अपना ध्यान अपना